दोस्तों हमारे पास आई है ये इंटेक्स की led tv, जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा इंटेक्स की ओरिजिनल है। तो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ बोर्ड वो ये दोस्तों, इसमें बारह वोल्ट के जो होते हैं, बारह और पाँच वोल्ट में। तो फिलहाल दोस्तों मैं अभी आपको एक बार दिखा देता हूँ इसमें कैसे दोस्तों यहाँ पर इसमें क्या दिक्कत आई है। सबसे पहले आपने थंबनेल में तो देख लिया होगा, तो मैं फिर भी आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इसका पैनल, तो पैनल में जो है वो हमेशा के लिए रेड लाइट जली रह रही है, जो कि दोस्तों यहाँ पर नहीं चल रही है। अगर मैं जो स्विच से स्टैंड बाई भी करता हूँ तो वो नहीं हो रही है। वैसे स्टैंड बाई अपना आप ही है। जब हमारे दोस्तों ये कस्टमर लेकर आया था तो पहले से ही कह दी थी कि हमारे जो है स्टैंड बाई शुरू से ही है, अपना आप ही हो जा रही है, यानी कि रिमोट से करने की ज़रूरत नहीं है और नहीं माइक्रो स्विच से। तो फिलहाल दोस्तों आप देख लीजिए, एक प्रोब ग्राउंड पर लगा रखी है और एक दोस्तों अभी मैं थोड़ा सा अभी आपको दिखा देता हूँ, रेड लाइट आ रही है, ठीक है, दोबारा से आपको मैं दिखाने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पर दोस्तों स्टैंड बाई में है और ये हमारे दोस्तों यही इसमें प्रॉब्लम है। तो अब दोस्तों मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ग्राउंड पे लगाई प्रोब को और एक हमने इसके प्लस पे, तो प्लस जो उनसे दोस्तों आप देख रहे सकते हो यहाँ पर बारह वोल्ट के लिए यहाँ पर दोस्तों एक रेगुलेटर लगा है, जो कि दोस्तों ये बारह वोल्ट के लिए होता है। और फिलहाल दोस्तों दूसरे वोल्टेज, अब मैं दोस्तों दूसरे वोल्टेज भी दिखा देता हूँ। वैसे बारह वोल्ट के पैनल है ये, तो फिलहाल आप देख लीजिए इस रेगुलेटर पे भी, तो थोड़ा मैं अभी आपको दिखाऊंगा, तो थोड़ा पास से आप देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों एक रेगुलेटर होल लगा हुआ है, जो कि दोस्तों इधर की साइड है, जो हमारी कॉफ के बराबर में होता है, ठीक है। बारह वोल्ट की जो यहाँ पर होते हैं, यहाँ पर दोस्तों एक यहाँ पर आप देख लीजिए ये भी अट्ठारह वोल्ट आ रही है, जो दोस्तों ये होती है हमारी बैकलाइट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो वोल्टेज है वो बिल्कुल ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक मेमोरी आईसी होती है और एक हमारे दोस्तों जिसे हम मेमोरी आईसी बोलते हैं, फ्लैश आईसी। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हमारी वोल्टेज कितनी आनी चाहिए आठवीं पिन पर, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ फिलहाल। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, अभी दूसरी पिन पर हम दिखा रहे हैं टू पॉइंट फोर। अब दोस्तों मैं आठवीं पे इसकी आठवीं पिन पे दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए आठवीं पिन पे, तो यहाँ पर हमारी कितनी आनी चाहिए थी, साढ़े तीन वोल्टेज आने की चाहिए थी, यानी कि थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज आ रही कितनी है दोस्तों, थ्री पॉइंट वन वोल्टेज, ठीक है। तो आपने देख लिया यहाँ पर वोल्टेज कितनी आ रही है। अब दोस्तों ये वोल्टेज हमारी कम है, कितनी आनी चाहिए थी, पूरी आनी चाहिए थी, या तो आपकी दोस्तों थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज हो पूरी। अगर हमारे दोस्तों एक भी कम है तो या तो आपका क्या करेगा, हैंगिंग प्रॉब्लम करेगी led tv. दूसरी बात क्या है, अभी मैं इसमें आपको दिखा देता हूँ इसे रेगुलेटर को लगाने का तरीका, क्योंकि अगर ये वाली प्रॉब्लम आती है, ठीक है, पहले तो बात होगी हैंगिंग प्रॉब्लम, फिर दूसरी हो गया दोस्तों हमारी जो ये हमारी रेड लाइट पे जली रह रही है, ठीक है। तो आप उसे समझोगे कि सो, इसमें सॉफ्टवेयर की कमी है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो मेमोरी आईसी है आपको इस पर वोल्टेज चेक कर लेनी है। अगर ये वाला बोर्ड है तो सेम, ठीक है। मेमोरी आईसी पे आठवीं पिन पे दोस्तों आपकी साढ़े तीन वोल्टेज आनी चाहिए थी, यानी कि थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज आनी चाहिए थी, और आ रही कितनी है, थ्री पॉइंट वन वोल्टेज। तो दोस्तों ये गलत है। तो हमने जो आपको दोस्तों अभी आपको बताया तो वहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज आनी चाहिए। अब मैं दोस्तों आपको इस मॉड्यूल को आपको लगा के दिखा देता हूँ, जो कि दोस्तों यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री वोल्टेज पे हमने इसे वो कर दिया है, यानी कि इसमें शॉर्ट कर दिया 3.3 वोल्टेज, जिससे कि दोस्तों आउटपुट में हमें 3.3 वोल्टेज मिल जाए। और इनपुट कितना लेता है ये मॉड्यूल? इनपुट लेता है दोस्तों आपका 12 वोल्टेज, ठीक है। तो अब दोस्तों कुछ इस तरह से हमने यहाँ पर मॉड्यूल के कनेक्शन करे हैं और एक इसमें दोस्तों ग्राउंड होता है आउटपुट के लिए दोस्तों, ठीक है। तो ग्राउंड तो हमेशा के लिए कनेक्ट ही होता है। और फिलहाल दोस्तों हमें पहले क्या देनी है इसमें इनपुट बारह वोल्टेज। इनपुट बारह वोल्टेज कहाँ से मिलेगी, अब मैं आपको एक बार इसमें दिखा देता हूँ, ठीक है। तो, तो दूसरी साइड से मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि दूसरी साइड से हमें 12 वोल्टेज कहाँ से मिलने वाली है। तो जो मैंने दोस्तों आपको रेगुलेटर आईसी पे दिखाई थी, तो 12 वोल्टेज हमें यहाँ से इनपुट दे देंगे और ग्राउंड लगा देंगे दोस्तों। इसके साइड में एक जिग है 12 वोल्ट वाली, उस पर दोस्तों हमने ग्राउंड जो से दूसरी पिन है उस पर हमने ग्राउंड लगा दिया और जिसे हमें आउटपुट देनी है यानी कि 3.3 वोल्टेज वो हमें देनी है मेमोरी आईसी पे, जिससे कि दोस्तों हमारे चलने के बाद हमारे सीधा स्टैंड यानी कि हैंगिंग प्रॉब्लम ना करे और Red light problem नहीं करे। तो इस वजह से दोस्तों हमें मेमोरी आईसी पे आठवीं पिन पे दे देनी है और वो हमने यहाँ पर दे दी है। और अब मैं आपको एक बार इसे चला के दिखाऊंगा। अगर दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लेना जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलते रहे। तो फिलहाल यहाँ पर हमने इसे लगा दिया, जो मॉड्यूल होता है ये, ठीक है, कुछ इस तरह से यहाँ पर मॉड्यूल है ये। और इसमें मॉड्यूल में अलग अलग वोल्टेज होती है, जैसे कि 3.3 वोल्टेज ले लीजिए, 5 वोल्टेज ले लीजिए। तो ये हमारे दोस्तों आउटपुट के लिए है और हमने यहाँ पर शॉर्ट कर दिया 3.3 वोल्टेज का, जो कि दोस्तों हमने मेमोरी आईसी पे लगा दिया, यानी कि फ्लैश आईसी पे। तो अब दोस्तों हमें इसमें एक डबल टेप लगा के इसे यहाँ पर रख देना है मॉड्यूल को, और मॉड्यूल यहाँ पर लग इसे रख के और अभी मैं आपको एक बार इसे चला के फाइनली दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसे मॉड्यूल को रख देते हैं और आपको फाइनली इसमें चला के अभी मैं आपको दिखाऊंगा, जो कि हमने बिल्कुल कनेक्शन तो अच्छी तरह से कर दिया, आप भी कनेक्शन देख सकते हैं। बस सिर्फ इसमें क्या करना है, आपको 3.3 वोल्टेज देखनी है। अगर ये वाली आ रही है तो ठीक है, कुछ और प्रॉब्लम हो सकती है। अगर नहीं आ रही है तो दोस्तों फिर क्या दिक्कत हो सकती है वो हमें इस आईसी में पता चल जाएगी कि अगर वोल्टेज आ रही है नहीं आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर Red light है, तो आप देख सकते हैं मैंने अभी यहाँ पर टच नहीं किया है, जो भी स्विच है यहाँ पर देख सकते हैं ग्रीन लाइट ऑन हो चुकी है खुद ही, ठीक है, यानी कि स्टैंड बाई से अपना आप रिलीज हो चुकी है। तो यहाँ पर इंटेक्स भी लिखा आ चुका है बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, नो सिग्नल भी आ चुका है लिखा हुआ। तो हमारा दोस्तों एलईडी बिल्कुल अच्छे तरीके से चल चुकी है। एक बार और आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, ठीक है, अभी मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिए दोबारा से, जिससे कि दोस्तों आपको बिल्कुल पक्का यकीन हो जाए हमारी चल चुकी है एलईडी, ठीक है। यहाँ पर रेड है अभी, अब देख सकते हैं आप ग्रीन हो चुकी है। अब दोस्तों हमारी बिल्कुल एलईडी चल चुकी है। अभी मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, इंटेक्स लिखा हुआ आ चुका है। तो I hope सबको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद, जय श्री राम।